Hello students, मैं हूँ जो जित्रांश और मैं अब सभी का अपने YouTube चैनल में स्वागत करता हूँ जिसका नाम है जित्रांश Commerce Classes तो चलिए शुरू करते हैं So students, हमारा आज का जो टॉपिक है वो है Capital Accounts of Partners जैसा कि आपने अपने लास्ट वीडियो में देखा था PL Appropriation का मैंने full explanation दिया था और उनके मैंने कुछ short tricks भी सिखाए थे जिससे कि हमें पूरा का पूरा format PL Appropriation का और उनके जो journal entries पास किया जाते हैं और just PL Appropriation Account की बाद मैंने बताया था कि हमारे जो next account बनता है वो होता है हमारा partners के capital account but in case of partners capital account मैंने PL Appropriation ने बताया था कि हमारा जो पूरा PL Appropriation account का balance होता है which is transferred into partners के capital account में लेकिन condition क्या होता है कि कभी-कभी हम लोग capital यूज़ करते हैं और कभी हम लोग current word यूज़ करते हैं so the difference is that कि हमारे पास जो capital accounts of partners होते हैं which are two types the first is fixed and the second is fluctuating अब concept क्या निकल कराता है यहां पर हमारा कि जो fixed capital and fluctuating capital है तो मैंने यहां पर mention कर दिया case और मैंने एक side में एक roughly अपना PL Appropriation का format भी बता दिया है क्योंकि मैं यहां पर आपको पूरे की पूरे capital account को learn करने की trick सिखा दूँगा जिसने कि अगर आपको जैसे मैंने PL Appropriation के trick सिखाया तो आपको PL Appropriation learn हो गया होगा अब PL Appropriation अगर आपको learn हो चुका है तो आपको यह पूरा format learn करने की जरूरत ही नहीं है आप fixed capital and fluctuating capital का format उसमें जितने data आते हैं आप automatic ही पूरे data को fill कर सकते हैं जैसे कि हम स्टार्ट करते हैं तो PL Appropriation का format हमारे यहां सामने है और मैंने यहां पर दोनों case अलग-अलग note कर दिये हैं for example जो हमारा fixed capital account का case होता है कि हमारे question में जब भी यह दिया रहेगा कि when capitals are fixed तो यहां पर क्या होते हैं हमारे दो account बनते हैं the first is partner's capital account and the second is partner's current account clear और जब भी हमारे question में fluctuating capital कहेगा fluctuating capital के case में मैं सिर्फ एक ही account बनते हैं जैसे कि होता है वो partners capital account में अब difference is what कि जो fixed capital and fluctuating capital यह होते क्या है तो हम सबसे पहले fluctuating capital का explanation दे देते हैं तो जैसा इसका नाम है fluctuating fluctuating means fluctuate करना means change होते रहना तो जब partners की capital जो होती है या हमारे जो firm में capital invested है वो change होती रहती है वो fixed नहीं होती है वो day by day या फिर अपने business profile के हिसाब से जब भी वो capital fluctuate होगी change होती रहेगी तो उसकी जो entries होती है वो हमारे partners की capital account में होती है और उसे हम अपने firm की fluctuating capital होते हैं लेकिन कभी कभी क्या होता है partners की capital फिक्स कर दी जाती है कि for example अगर firm में दो partner है A and B और A ने one lakh rupees capital invest किया and B ने two lakh invest किया और वो इनकी capital fixed है तो वो हमारा हो जाएगा fixed capital का case और उसमें क्या होता फिर हम लोग partners capital account and current account दोनों अलग-अलग बनाते हैं लेकिन हमें यहाँ पर क्या समझना है कि हमें पूरा format अच्छे से कैसे learn हो जाए तो हम स्टार्ट करते हैं fluctuating capital को first pick करते हैं उसके बासे हम आपको इसकी ट्रिक सिखा दिए तो सबसे पहले हम fluctuating capital के उपर आते हैं तो जैसे हमने प्ल अप्रोप्रियेशन अकाउंट बनाया क्योंकि मैंने एक साइकल बताया था कि सबसे पहले में प्ल अकाउंट जब बनाते थे class first year में उसके बाद हम लोगों ने class 12 में स्टार्ट किया प्ल अप्रोप्रियेशन और प्ल अप्रोप्रियेशन अकाउंट का बैलेंस ट्रांसफर होगा हमारे capital अकाउंट में अब जैसे ही capital अकाउंट हम प्रिपेर करते हैं यह हमारा format है जितने भी partners रहते हैं उतने columns बन जाते हैं तो मैंने यहां पर टू पार्टनर्स की एक्जम of the partners capital ठीक है और capital का balance क्या होता है यह क्या होता हमारा credit balance होता है आप हमारे class first year के balance में जाकर देख सकते हैं मैंने वहां पर सारा explanation किया हुआ assets is equal to liability plus capital debit is equal to credit का concept है पूरा वो कि हर एक account का balance क्या होता है तो capital का balance क्या होता है credit होता है class first year में आप लोगों ने जब भी trial balance बनाया होगा तो उसमें balance of account दिखाते थे आप debit and credit में वहीं सी यह balance आता है कि हमारे capital account का balance credit हो जाता है कुछ cases में जब firm loss में चली आती कुछ partner की balances हो जाते हमारे question में वो दिये रहती तब वो debit balance जाता है and otherwise हमारे जो पूरे balances होगे partners capital account के वह हमेशा credit में ही जाते है next यहाँ पर मैंने accounting add किया है cash and bank का what is cash and bank तो जब भी एक partner जो है firm में तो वह add होगा हमारे credit side में और अगर किसी partner में withdraw किया है from his capital तो वो होगा debit side में अब drawing की case में कई बार बच्चे confused हो जाते हैं कि question में drawing दिया रहता है तो वह भी लाके हैं यहाँ पर हम cash and bank में दिखा जाते हैं लेकिन नहीं जब भी कोई partner question में लिखा रहेगा कि drawings against capital है means drawing जो वो capital में से हो रहा है तब ही यहाँ पर हम दिखाते हैं विड्रावल नहीं तो यह drawing और cash and bank का drawing यह दोनों अलग होते हैं drawing अगर हम जब भी अपने capital के अगेंस से करें हैं तो हम cash और bank के नाम से दिखाते हैं और question में जब एक simple drawing दिया रहेगा कि एक partner ने इतने विड्राव किये हैं और against capital नहीं है तो वो हमारा show that drawing के नाम से अब यहाँ पर cash and bank के बाद क्या होता फिर हमारा partner salary है, partners commission, interest on capital, PL appropriation का profit, debit side में ने cash bank drawing interest on drawing PL appropriation balance dimension कर दिया, याद कैसे होगा हमारा format ध्यान से समझेंगे, कुछ नहीं करना है, PL appropriation का format आपको learn है, जितनी चीजे हमने PL appropriation account के debit side में दिखाई हैं, वो सारी की सारी चीजे उठ कर हमारे partners capital account के credit side में आ जाएंगी, सिर्फ हमें दो ही चीज़ partners capital में add करना है, the first is उनके balance and the second is अगर कोई additional capital है question में तो नहीं तो इसको नहीं दिखाएंगे additional capital को, लेकिन इसके बाद देखें मैंने जितने data लेखें वो सब आ रहेंगे partners capital में, for example, salaries of partner देखें आ गया, commission to partners ये भी आ गये, reserve नहीं आएंगे, reserve की conditions होती है, वो भी आएंगे हमारे capital account में लेकिन उनके कुछ conditions होते हैं कि वो balance sheet में हमारे दिये रहेंगे, तब वो partners capital account में divide होते हैं, वो आगे के question में आने वाले हैं, तो वहां पर explanation होगा, अभी फिलाल हम इतनी चीज़े समझते हैं, अब next क्या balance जो मैंने बताया था, PL appropriation account में balance आता है, debit or credit side को जब minus करते हैं, तो बाकि सारे data देखे हमने copy paste कर दिया, as it is, same as it is, हमारा ये site भी होगा, तो जैसे हमने इधर reserve को छोड़ा, तो इधर हमने data को छोड़ते हैं, which is PL account, क्योंकि PL account हमें actual दूसरा मिलना है, तो इसलिए अब इस data को छोड़ देते हैं सर्फ इसके बास से, अगर question में हमारे interest on drawing हो, तो देखें, यहां पर हमने interest on drawing दिखाया है, यह है न drawing, और एक चीज़ additional add हो जाती है, which is drawing, क्योंकि हमें partners capital account में यह show करना पड़ता है, कि किस partner में कितने amount का withdrawal किया है, form से, so यहां पर interest on drawing हो, तो देखें, interest on drawing भी आ गया, और एक चीज़ another add होती, which is drawing, सिर्फ बस, अब इसक profit था तो profit इधर आ गया, loss है तो loss, अब मैंने पहले ही बताया था, कि इन दोनों balance में से सिर्फ कोई एक ही balance हो सकता हमारे question में, या तो question में profit होगा, या फिर loss होगा, इसलिए मैंने इसे circle से mention कर दिया है, कि या तो यह या तो फिर यह, तो अगर loss है तो देखें, वो इधर आ करना है, फिर क्या करते है प्रेस स्टेप में, जैसे कि हम लोग क्लास 11 में लेजर का balancing करते थे वही चीज़ यहां भी करना है, सबसे प्राइज है A column का total करेंगे, A partner का credit side का, और A partner के debit side को minus करेंगे, तो जो difference amount होगा, जिस side में, अगर हमारा debit side में, तो लिखेंगे 2 balance CD, और यहां पर हमने, यहां पर उनका जो भी difference amount होगा, वो balancing figure mention हो जाएगा, same as it is for B का total करेंगे, और फिर जो B का balancing figure होगा, वो यहां पर mention हो जाएगा, तो यह हमारा balancing figure होता है, अगर इधर पैसा कम पढ़ा तो इधर balance CD, और credit side में पैसा कम पढ़ा तो credit side में balance CD, तो यह हमारा full concept थ बनागे सिर्फ यहां पर, एक drawing यहां पर सिर्फ यह एडलक से add हो जाता है, और इसके बार बागी सारी चीज़े as it is देखिए आपको same दिखरेंगे, इसी तरह से अगर हमारे पास question में, अगर fixed capital का case आ जाता है, तो इसमें हम क्या करते हैं, fixed capital में अब capital fixed है, इसलिए जब capital fixed जोगे तो देखिए partner के लिए अलग से capital account बना दिया गया, कि अच्छा तुमारे में changing नहीं होने वाला है, तो तुमको पहले हम अलग कर देते हैं, जिनमे changing होगा, उनके लिए हम अलग account करेंगे, और जिनमें कोई change नहीं होगा, उनके लिए हमने अलग कर दिया, इसलिए हम separate account को open कर रहे हैं, क्योंकि current account का balance हमारा debit भी and current भी, दोनों ही खुर सकता है, और दोनों अलग-अलग balances आते हैं, तो यहाँ पर क्या होता है fixed capital, सबसे पहले partners capital, तो पहले same concept है होगा कि capital का balance credit, तो by balance BD, A और B, जो भी partner उनकी capital सबसे पहले दिखा दिया, और दूसरी चीज, ज यही चीज इतना capital का portion है, और यह पूरा इतना है, यहाँ पर देखे, मैंने mention कर दिया, और यह withdrawal का portion है, यह withdrawal का cash and bank के नाम से mention हो दिया, इसके अद कुछ नहीं करना है, बस balance निकाल के question खतम, हमने A column का total किया, और A column का, अगर debit भी balance है, तो minus करके balance credit answer आ गया, B column का total किया, minus करक बता है सिर्फ partners के capital account को prepare करने का in case of fixed capital, और current account तो सबसे असान है, जैसे कि current account का मैंने balance गोला कि which is debited और also credited, so देखे, मैंने दोनों side में balance video mention किया है, यह देखे, credit balance भी हो सकता है and debit balance भी हो सकता है, तो अगर question में credit balance है, तो credit balance के side में जाके show करेंगे, debit balance है, तो debit balance में show करेंगे और कभी-कभी question में अगर दो या तीन परटनेर है, तो हो सकता हूझ किसी एक partner का credit balance हो, और किसी दूसरी partner का debit balance हो, तो जिस partner के 사ामने bracket में credit लिग देगा, तो उसके column के credit में दिखाएंगे balance video बस इतना ही करना है इसके बास से जितनी चीज़े आपको यहां पर दिख रही है वह सब की सब हमारी इस पार्टनर के अपको समझा दिया देखें जैसे पूरी की पूरी चीज यह कॉपी और यहां पर पेस्ट कोई एक परसेंट का चेंजिंग नहीं होगा देख सकते हैं बुक्र चैनल के और यहां यहां पार्टनर सेलरी है देखेंगा और कोपिल प्रेट उप तो interest on drawing है और PL appropriation अगर loss था तो loss है अगर loss दिखा देंगी क्योंकि मैंने पहली बताया है या तो question में यह आएगा या तो profit या तो loss दोनों में से कोई है और इसके बास से simple method क्या हो जाएगा फिर वही balancing करना जैसे हमने partners के अप्टल अकॉर में बताया है के हम A partner का टूटल करेंगे credit side और debit side पैसा जिधर कमपड़ेगा उधर जाके लिख दिगे हम balance CD For example A के side में पैसा कमपड़े हमारे debit side मे वह हम A के column में लिए तू balance CD और A के column में पैसा दिखा दिखा दिया तो B के column में नहीं दिखाएगे और for example B के कॉल्म में हमारे पैसा कम पढ़े है credit side में difference amount is which is balancing figure तो B के कॉल्म के हम credit side में जाएंगे और यहाँ पर आके हम B के कॉल्म में दिखा देंगे ना कि A के कॉल्म में दिखा देंगे सिंपल सा fixed and fluctuating capital का पूरा question solve करने के लिए इससे जाधा और इसमें कोई भी चीज आपको जानने के लिए नहीं है हर question की छोटे छोटे points है छोटे छोटे ट्रिक्स हैं जो हम सिखाते चलेंगे आपको अपने हर एक वीडियो में अभी आज जो हमारा है जो हमारा पूरा format basis चल रहा था तो हमारा PL appropriation का format complete हो चुका है मेरे last वीडियो में आप फूरा full देख सकते हैं और यहाँ पर हमने पूरा एक full capital का explanation दिया है जिसमें मैंने पूरा fluctuating capital और fixed capital का जो concept है या कैसे करते हैं इनकी पूरी अच्छे से proper trick समझ ली है चीक है कुछ नहीं करना है एक बार फिर से रिवीजन करा देता हूं debit की सारी चीज़े उड़के credit में आ जाती है और credit की सारी चीज़े उड़के debit में चली जाएंगी और accept क्या होता सिर्व और इधर एड़ क्या हो जाता है सिर्व ड्रॉइंग बाकि balancing की अगर आपको पहले से पता है कि capital का balance हमारा credit side में है और अगर किसी पार्टनर ने additional capital इंट्रोड्यूस किया तो credit में और withdraw किया तो debit में एक question भी बनता है कि क्यो यह debit में credit side में दिखा है additional capital अरे तो firm में हम अगर पार्टनर capital इंट्रोड्यूस करा तो firm में पैसा आ रहा है ना तो firm में जब पैसा आएगा तो firm के लिए क्या हो profit which is credit balance और अगर किसी पार्टनर ने capital में से withdraw किया तो firm से पैसा out हो रहा है तो जब पैसा out होगा तो फिर क्या होगा वो debit होगा तो इसलिए इसको debit balance में दिखा इसके बाद आपके सारे balances से होगा है आपको वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन पर जाहिएगा और वहां से notification को on कर लिएगा जिससे की regular जो मैं वीडियो अप्लोड करूँ आपको regularly update मिलते है अ हमारे जो next वीडियो होगी वो numerical के solution से start होगी अब महाँ से start करेंगे okay students अब पढ़ाई के लिए अच्छे से बैठके कोई भी problem हो तो comment section में आगे comment करें या फिर आप हमें whatsapp भी कर सकते हैं okay students all the best thank you